बिहार में नगर निगम चुनाव मेयर पद, उप मेयर पद के लिए अब जनता ही तय करेंगी। ये बिहार सरकार के आदेश के BEGUSARAI में मेयर पद, उप मेयर पद के लिए प्रत्याशियों की लाइन लग गई है। हर लोग अब अपना किस्मत आजमाने में लग गए। BEGUSARAI पोखरिया निवासी समाज सेवी स्पोर्ट के धुरंधर खिलाड़ी के नाम से मशहूर थे। अब मेयर बन जनता का काम करना चाहते हैं। सेवा बताते चलें, BEGUSARAI पोखरिया निवासी गालिबुल इस्लाम गालिब इस बार BEGUSARAI से मेयर पद की दावेदारी को लेकर चर्चा में हैं और जनता जनार्दन से आशीर्वाद मांग रहे हैं। उन्होंने कहा, मैं जनता का सेवक था, हूँ और रहना चाहता हूँ। समाज के बीच हर सुख दुख में भी तत्पर रहता हूँ। जिस तरह से नगर निगम में बरसों की से तरह तरह की समस्याएं उत्पन्न होती रही हैं, साथ ही भ्रष्टाचार में लिप्त ये नगर निगम रही है, जिस वजह से जनता हैरान परेशान रही। निगम की मुख्य समस्याएं जल निकासी, नल जल योजना, ट्रैफिक की समस्या, युवाओं की समस्या, खेल से जुड़े खिलाड़ियों की समस्या सहित तमाम तरह की समस्या है, जिसे निजात दिलाना चाहता हूं, क्योंकि जिस तरह से इस बार सरकार के आदेशानुसार इस बार जनता मेयर और उप मेयर के भाग्य का फैसला करेगी। रिपोर्ट मोहम्मद नवी।
नमस्कार, आप देख रहे हैं RP BHARAT. मैं इस वक्त मौजूद हूं BEGUSARAI में। BEGUSARAI में जब पूरे बिहार में सरकार ने आदेश जारी करते हुए कहा कि इस बार जन मेयर पद का चुनाव करेंगे, जब तय आएगी तारीख का और कब होगा चुनाव, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। आज मैं इनके आवास पर हूं और इनसे जानना चाहूंगा कि पांच सालों में जो मेयर थे वो कार्य क्या किए और इनका क्या सोच था जो अब मेयर पद के उम्मीदवार, भावी उम्मीदवार के रूप में आ रहे हैं। सर, पहले आपका RP BHARAT में स्वागत हो।
धन्यवाद, शुक्रिया। के दूसरे बड़े बुजुर्ग हैं या कोई भी हैं, मैं उनके ऊपर मे, मेरा खिदमत का जज्बा है।
जी। तो आपका क्या सोच, नहीं तो आपका क्या सोच हुआ जो आप मेयर पद पर लड़ने के लिए? जी।
मेरा जो है वो एक अपना पैशन है कि हम खिदमत करें और एक सोच है कि हम BEGUSARAI नगर निगम को जितना बेहतर कर सकते हो, जो त्रुटियां रह गई हैं मेरी निगाह में उसको मैं दूर कर सकूं। और इसी इच्छा शक्ति, प्रबल इच्छा शक्ति के साथ मैं इसमें आया हूं और जनता के भरोसे आया हूं कि जनता ने इंशाअल्लाह मुझे आ, मेयर बनाया तो मैं जितनी भी त्रुटियां हैं वो पूर्णतः मैं उसको खत्म करने की कोशिश करूंगा।
गालिब जी, जहां चुनाव की बात आती है तो नए नए चेहरे भी उम्मीदवार होते हैं जो जनता उनको जानता भी नहीं, पहचानते भी नहीं। तो आप जब पैंतालीसों नंबर वार्ड के जनताओं के बीच जा रहे हैं, या आपको कितने लोग जानते होंगे वार्ड के?
BEGUSARAI की जनता मुझे जितना प्यार दी है वो, वो मैं और जनता जानती है और इसी भरोसे मैं इस चुनाव को लड़ने का आ, ये कर रहा हूं। मैं जनता के लिए ये चुनाव लड़ रहा हूं।
नहीं, और भी जैसे प्रत्याशी होते हैं वो दूसरे प्रत्याशी पर आरोप लगाते हैं, अरे ये तो बाहर रहता है, ये क्या करेगा, ये, ये इस तरह का है, ये यहाँ तो नजर नहीं आता।
बाहर क्या मैं भाई लंदन में थोड़ी रह रहा हूँ कमाने के लिए। लोग मैं अगर मैं पटना चला गया तो मैं पटना में रह रहा हूँ और मैं आता जाता रहता हूँ, मेरा घर है ये। और मतलब कि जन्मजात में BEGUSARAI से मेरे ता, ताल्लुकात हैं और मेरे आबा अजदाद के ताल्लुकात हैं।
मैं ये नहीं है कि मेरे मेरे आबा अजदाद भी यहाँ पे पैदा हुए, तो मुझे ये कोई कहे कि मैं बाहर से आ रहा हूँ या बाहर का ये हूँ, तो ये जनता बताएगी। और हम इच्छा शक्ति तब मुझमें भी पैदा होगी जब जनता में इच्छा शक्ति पैदा होगी। तो
BEGUSARAI में रोजगार नहीं है, रोजगार के लिए लोग भटक रहे हैं। युवा पढ़ लिख कर भी ई रिक्शा चलाते हैं या बाहर जाते हैं, तो नगर निगम किस तरह व्यवस्था करेगी युवाओं के लिए? सर,
सारे देश में बेरोजगारी है, सिर्फ BEGUSARAI नगर निगम में ही को आप नहीं लीजिए, इसको पूरे राष्ट्र की समस्या है बेरोजगारी। और हम इस चीज़ को झेल रहे हैं, पूरी जनता झेल रही है। युवा पीढ़ी आज खतरे में है। आज उसका वो युवा पीढ़ी जब को जब काम नहीं मिलेगा तो युवा पीढ़ी असामाजिक तत्व या मतलब के दंगाई बनेंगे या किसी पार्टी के लिए प्रचार प्रसार करेंगे। उनके पास दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है। अगर रोजी रोजगार रहेगा तो वो क्यों किसी के इसमें ये करेंगे। उनके अंदर जागृति होगी, राजनीतिक जागृति भी होगी, लेकिन ना उनको पढ़ने का मौका मिल रहा है अभी और ना ही उनको, सिर्फ उनको तैयार किया जा रहा है कि वो विस्फोटक बम बन जाए, मानव बम बन, बन जाए और वो कहीं पर भी कोई ओकेरेंस कर दें, कोई बड़ा कांड कर दें किसी तरीके की, इस तरीके की कि जो सामाजिक हित में ना हो। और युवाओं को आ, मतलब ये समझ लीजिए कि बिल्कुल बर्बाद करने की साजिश है पूरे देश में। सिर्फ आप नगर निगम से इसको, इस समस्या को जोड़कर मत देखिए, सारे देश की समस्या है। और आ, सरकार को आ, इस पर आ, ये करना चाहिए और जनता को भी चाहिए कि जो सरकार आपको ये नहीं कर पाती है, आपको आपका देख रेख सही ढंग से नहीं कर पाती है, सिर्फ जात पात के अफीम को चटाकर आप कितना दिन तक राज चल, चलाएंगे। और लोकतंत्र है, लोकतंत्र में आपको भी लोगों ने सत्ता दिया है। कल तक कांग्रेस सत्ता में थी, आज आप सत्ता में हो, कल किसी और का सत्ता होगा। सत्ता तो आती जाती रहती है। बड़े बड़े बादशाह भी हुकूमत किए हैं तो उनका भी एक टाइम टेबल हुआ है कि इस पीरियड से इस पीरियड तक हिस्ट्री को खत्म किया जा रहा है, फिजिक्स केमिस्ट्री को खत्म किया जा रहा है, और पढ़ने लिखने का जहां पर माहौल मिलना चाहिए उस उस सारी जगहों को विषाक्त माहौल में तब्दील किया जा रहा है। आप देख रहे होंगे कि अभी एक पर्दा नशी एक बच्ची को, बेटी को हमने देखा है कि आपने भी देखा होगा कि उसके उसके साथ किस तरीके का व्यवहार हुआ। और ये इस चीज़ को का कंडेम हमारे जो हमारे भारत के तमाम प्रबुद्ध लोग और हर शांति प्रिय लोगों ने इसका खंडन किया और सब लोगों ने कहा कि नहीं, ये जो चीज़ हुई उसकी पुनरावृत्ति नहीं होनी चाहिए, इस गलती को दोहराया नहीं जाना चाहिए। ये किसी के नकाब लगा लेने पे या किसी के हिजाब लगा लेने, आज तो हमारी हिंदू बच्चियां हैं, हमारी जो बरादरान अजीज बहनें हैं या बेटियां हैं, वो लोग भी अपने चेहरे को ढक करके चल रही हैं। इसलिए विरोध कर सकते हैं, आप में शक्ति ही नहीं रहेगा क्या आप धर्म की अफीम चाट करके और मतलब कि लड़ाई लड़ते रहिए। आ, आ, वो जो बड़े बड़े नेता हैं वो अपना उल्लू सीधा करते रहेंगे, अपना काम करते रहेंगे। आपको उससे कोई फायदा नुकसान नहीं होगा। देश गलत में जा रहा है, उससे उनको कोई फायदा मतलब उनको फायदा है, आपको को, कोई फायदा नहीं है।
तो नगर निगम चुनाव है जहां सरगर्मी भी तेज है। अब हमारे साथ प्रत्याशी के तौर पर बात करने के लिए गालिब जी थे और आज नगर निगम क्षेत्र के पोखरिया के निवासी भी हैं। उनसे जानना चाहेंगे कि इस बार कैसा मेयर चाहिए, किस तरह का मेयर चाहिए, जब जनता अब तय करेगी तो आपके हाथ में है, किस तरह आप देखिएगा?
देखिए, जनता ऐसी मेयर चाहिए चाहती है कि जो हमारे दुख दर्द हर चीज़ में शामिल हो। बस यही नहीं कि बड़े
जो पाँच साल मेयर थे वो काम क्या किए, क्या नज़र देखें आप उस पाँच साल के मेयर को?
पाँच साल का काम कुछ ऐसा हमें नहीं लगा कि बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा काम किए। क्या कि डेंगू के बीच में आप देखे होंगे, डेंगू से लोग मरे, डेंगू से लोग मरे। फिर आप देख रहे होंगे जल जमाव की समस्या। फिर खातूपुर में आपने देखा होगा कि खातूपुर में भी पूरा गांव ही समझिए कि डूब गया, वो भी नगर निगम के अंदर आता है। ये दुख दर्द में शामिल रहते हैं लोगों के।
तो कहीं ना कहीं वोटिंग के टाइम या चुनाव के टाइम जात वात को भी देखा जाएगा क्या इस बार?
नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं है, पढ़ी लिखी जनता है, सब ये सब चीज़ नहीं देखती है।
कि चुनाव में वक्त में तो ऐसा होता है, या कोई भी चुनाव हो, आम लोग हो या कोई भी जी।
वो तो करेंगे ही, पॉलिटिशियन वो ऐसा करेंगे ही, जो अपने फ़ायदा के लिए वो ऐसा करेंगे। लेकिन यहाँ कोई जात पात या धर्म भेद वो कोई ऐसा मसला नहीं कि सब पढ़े लिखे लोग हैं। अब कोई ही नहीं रहा जो इस टाइप का मैटर होगा, मेरे ख्याल से तो ऐसा नहीं होगा।
तो आप क्या बोलना चाहेंगे पैंतालीस जन वार्ड के जनताओं को?
मैं यही सबको संदेश देना चाहूँगा कि सबको दिया मौका, बाहुबल धनबल को भी आपने देख लिया। एक साधारण व्यक्ति जो समाज के लिए ये है कि कुछ करे, तो उनका आप लोग साथ दिया, साथ दे और उन्हें जीत के नगर निगम की कुर्सी पे बैठाए, जो वो कुर्सी पे अधिकार आपका हो।
क्या नाम हुआ?
सल्लू।
तो हमारे साथ सल्लू जी थे, वो नगर निगम के वोटर भी हैं और इनका साफ साफ कहना है कि इस बार हम जनता आशीर्वाद दे ऐसे मेयर को जो हमारे दर्द को सुन सके, उसको जान सके और हमारे जो योजना है मेयर का वो तक पहुंचा सके जनता के बीच। इसी अपडेट के लिए देखते रहिए RP BHARAT। मैं बेगूसराय मोहम्मद नबी आलम।
शानदार निर्माण का भरोसा लाल स्टील टीएमटी बार्स, हर निर्माण के लिए उपयोग लाल स्टील टीएमटी बार्स, रिश्ता मजबूती।